हेलो एवरीवन, Chataka Rasoi में आज हम लेफ़्ट ओवर राइस को एकदम नया ट्विस्ट देने जा रहे हैं। तो इसके लिए वीडियो को बिना स्किप किए आपको फुल वॉच करना पड़ेगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ लिए हैं प्याज, टमाटर, गाजर और फ्राइज़ की तरह मैंने आलू को काट लिया है, हरी मिर्च और ये लेफ़्ट ओवर राइस है मेरे और थोड़ा सा करी पत्ता। सबसे पहले हम कढ़ाई में ऑयल हीट होने के बाद उसमें आलूओं को फ्राई कर लेंगे। जैसे कि हम फ्राइज़ बनाते हैं उस तरह से नॉर्मली मैंने लंबे लंबे पीसेस में आलूओं को काट लिया था और उसके बाद हम इन्हें फ्राई करेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और एकदम अच्छी तरह से कुक होकर क्रिस्पी ना हो जाए, तब तक आपको इन्हें फ्राई करना है। तो थोड़ी ही देर में ये आलू हमारे बनकर तैयार हो जाएंगे। ये देखिए आलू बिल्कुल तैयार हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप पूरा फुल वॉच करिएगा, तभी आप इस वीडियो को ठीक से समझ पाएंगे। और हमने कढ़ाई में जो ऑयल डाला था वो हमने निकाल दिया है। फ्राई करने के लिए हमने देसी घी लिया है। घी गर्म होने के बाद आधा चम्मच मैंने उसमें राई डाली है, सरसों दाना जिसे बोलते हैं, और थोड़ा सा करी पत्ता डालकर इसे पहले हम फ्राई करेंगे जिससे कि करी पत्ता अच्छी तरह से भुन जाए। फिर हम इसमें गाजर डालेंगे और गाजर को भी अच्छी तरह से हम भून लेंगे। गाजर थोड़ी मोटी कटी हुई है तो उसे कुक होने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो गाजर जब आपको लगे कि हाफ कुक हो चुकी है तब आप उसमें प्याज और हरी मिर्ची भी ऐड करके उसे अच्छी तरह से भून लीजिए। सब्जियां अच्छी तरह से पकेंगी तभी इसमें टेस्ट आएगा। और थोड़ा सा मैंने यहाँ सब्जियों को गलाने के लिए थोड़ा सा नमक ऐड करके ढककर इन्हें कुक किया है। तो थोड़ी देर ढककर कुक करने के बाद सब्जियाँ गल चुकी हैं और इसमें मैंने जो लंबे लंबे स्लाइस में टमाटर को काटा था वो ऐड कर दिया है। और उसे ऐड करने के बाद आप फिर से एक बार भून लीजिए। और अब हम इसमें अभी मसाले नहीं डालेंगे। सबसे पहले हमने इसमें राइस ऐड कर दिए हैं और राइस डालने के बाद हमने जो फ्राइज़ तैयार किए थे आलू के वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार जितना चाहें उतना आप इस टाइम नमक ऐड कर दीजिए। और उसके बाद यहाँ थोड़ी सी काली मिर्ची डाली है मैंने। काली मिर्ची से राइस में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये शेज़वान राइस मसाला जो आता है वो मैंने ऐड किया है इसमें।
और मैं यहाँ इस राइस को बनाने के लिए हल्दी नहीं यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ फूड कलर को हल्का सा पानी में घोल कर रखा था और अगर आपके पास फूड कलर ना हो तो आप हल्दी को भी यूज़ कर सकते हैं। और फूड कलर मैंने इसमें डाल दिया और अब मैं इसे बिल्कुल अच्छी तरह से पहले मिक्स करूँगी, जिससे कि सारे मसाले चावलों में और सब्जियाँ सब अच्छी तरह से मिक्सअप हो जाए। ये देखिए, बस थोड़ी देर चलाने के बाद हमारे ये फ्राइड राइस अच्छी तरह से सारे मसाले, सब्जियाँ सब कुछ मिक्स हो चुका है। और अब हम इसको अभी सर्व करने से पहले थोड़ा सा हरा धनिया हम कढ़ाई में ही ऐड कर देंगे और फिर उसके बाद जब हम इसे सर्व करेंगे तो अभी हम इसमें एक चीज़ और डालेंगे। तो वीडियो को अभी आपको छोड़ना नहीं है। ये देखिए, राइस तो हमारे बनकर तैयार है। यहाँ मैंने एक प्लेट में इन्हें सर्व कर लिया, उस पर डाल दिया ऊपर से हरा धनिया, चीज़ और चिली फ्लेक्स। और मैंने यहाँ प्याज के छल्ले काट लिए थे और चटनी के साथ इसे सर्व किया। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब।